नमस्कार आप देख रहे हैं फिल्मी बीट और मैं हूँ आपके साथ रेनुमातोर। दुनिया में सबसे जादा प्यारा मा और बेटी का रष्टा माना जाता है। कहा जाता है कि मा आपनी बीटी की सबसे अच्छी दोस्त होती है। बॉलिवुट में भी कही ऐसी मा बीटी की जोडिया है जो काफी स्टाइलेश और एक दूसरे के काफी करीब है। और कहा जाता है कि आपस में मा बीटी कम और दोस्त जादा है। इस इंडस्टी में भी कुछ famous माबीटी की जोडिया है जो सासाथ है और एकी field में काम कर रही है और कुछ ऐसी भी है जो same field में नहीं है लेकिन तब भी इनकर चर्चा में बने रहना होता ही रेता है आज Mother's Day है आज मदर्स्टे के देन हम आपको बॉलिवुट की उन मदर्स डॉटर्स के बारे में बताएंगे जो स्टाइल और फाशन के लिए जाने जाती है इस लिस्ट में श्रीदेवी और जानवी, गौरी खान और सुहना खान से लेकर एश्वर्य राय और आराध्या तक का नाम शामिल है एश्वर्य राय इस दुनिया के सबसे खूब सूरत महिला है फिल्मेर दिले मुश्कल से उन्होंने उन लोगों को करारा जवाब दिया जो मा बनने के बाद उनके बढ़ते वजन को लेकर निशाना साथ रहे थी खेर ये तो हुई मा की बात लेकिन एश्वर्या की बेटी अराध्या भी किसी से कम नहीं है चोटिया राध्या बहुत ही क्यूट है और अभी से उन में स्टार क्वालिटेज दिखाई देती है मा बेटी की ये जोड़ी अकसर माचिंग आउटफर्ट में दिख जाती है हम सब की चांद नहीं यानि की श्री देवी अब हमारे बीच में नहीं है एक बहतरीन एक्ट्रेस होने के साथ साथ श्री देवी एक ऐसी मा भी थी जिनके जिन्दकी अपनी दोनों बेटियों जानवी और कुशी कपूर के इर्दगिर्ध होंती रहती थी जनरेशन गैप को कैसे दूर किया जाता है श्री देवी अच्छे से जानती थी तभी वो अपनी दोनों बेटियों के साथ ऐसे रहती थी जैसे की कोई फ्रेंज रहते हैं मा बेटी की ये जोड़ी सबसे स्टाइलिश कही जा सकती है कोई भी पाथी, फंक्षन या हॉलिज आउटिंग हो श्री देवी अपनी बेटियों के साथ हमेशा लेटिस्ट आउटफिट में नज़र आती थी मोस स्टाइलिश जोड़ी के लिस्ट में ट्रीन गर्ल और उनकी दोनों बेटिया ना आये ऐसा कैसे हो सकता है लेगिन हेममालिनी और ईशा देवल का जो बॉन्ड है वो वाके बेहर्द लाजवाब है हेममालिनी को जितनी खुबसूरत है उनकी दोनों बेटिया उतनी ही खुबसूरत है हेममालिनी की दोनों बेटिया उनके काफी क्लोज है जब तीनों एक सत किस इवेंट पर दिखती है तो मानों कहटाती है बॉलिवुड के महानायक अमिता बच्चन की बीबी एक्ट्रिस जया बच्चन भी एक समय में इंडस्ट्री की टॉप एक्ट्रिस में शामल थी उस टाइम में भी वो काफे स्टाइलिश थी वहीं उनकी बेटी श्वेता नंदा बेस स्टाइल के मामले में अपनी मा से कम नहीं है श्वेता दिखने में बेहत खुब सूरत है लेकिन श्वेता नंदा ने हाला की एक्टिंग को अपना करियर नहीं बनाया लेकिन बच्चन परिवार के साथ पाच वे फंक्शन्स में वो अक्सर नजर आ जाती है इन दोनों के बीच का बॉंड अक्सर लोगों को अपनी तरफ काफी या ट्राक्ट करता है एक टाइम में बॉलिवूड की सबसे खूबसूरत अबी नेत्रियों वे से एक है वहें इन दोनों मा बीटी की जोड़ी बेह स्टाइलिश है टिम्पल का पाडिया ट्विंकल खन्ना दोनों की बॉलिवूड में बेहत हमागे तरह एंट्रियों थी टिम्पल का पाडिया ने बॉबी से फिल्मी परदे पर कदम रखा तो उनकी बेटी ट्विंकल खन्ना ने बॉबी दियों के साथ बर साथ में डिया भी किया मा बेटी की ये जोड़ी अपने स्टाइल में किसी फैशनिस्टा से कम नहीं है और इन दोनों के बीच का प्यार जग जाहिर है बॉलिवूड की खूबसूरत अधकार अमरिता सिंगाज भी काफि सुंदर दिखती है अमरिता अपनी बेटी सारा कोस के करियर में काफी सपोर्ट करती है इन दोनों का स्टाइल सेंस काफी ट्रिंडी, सिंपल और क्लासी होता है मा बेटी की ये जोड़ी वाकिए अलिगेंट है सारा और अमरिता का स्टाइल सेंस सिंपल लेकिन काफी क्लासी है गौरी खान फैशन सेंस के मामले में रॉयल और ग्लैमरेस है मां गौरी की करा बेटी सुहाना को भी फाशन की काफी नौलेज है गौरी खान की बेटी सुहाना का हर चीज में पूरा साथ देती है गौरी अक्सर अपनी इंस्टाग्राम पर अपनी बेटी की स्टाइलिश तस्वीरे पोस्ट करती रहती है गौरी अपनी बेटी सोहाना से कितना प्यार करती है इस बारे में किसी को भी बताने की जरूरत नहीं है क्योंकि अक्सर दुनों मावेटी को साथ साथी देखा जाता है शर्मिला टेगोर और सोहाली खान ये बॉलिवूट के बड़े और रॉयल परिवार की जोड़ी है जो हर राम शो और बॉलिवूट के एवेंच पर एक साथ नजर आती है दोनों मावेटी एक साथ काफी अच्छी लगती है और इनकी प्यारी बॉलिवूट की कुछ फिल्मों में काम किया है लेकिन वो अपनी माशा मिला टेगोर जितनी सक्सेस्पूल नहीं हो पाई इसके बावजू जब बात स्टाइल और एलिगन्स किया दी है तो मावेटी किये जोड़ी सबसे आगी दिखती है मदस्डे पर हमारी एक खास पेशकरश आपको कैसी लगी कमेंट सेक्षन में आकर जरूर बताएगा आप देखते रहे ये फिल्मी बीट